नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं parul tyagi और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Good Morning India. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कोरोना के हालात को लेकर देश के 10 राज्यों के मुख्यमंत्रियों और उन राज्यों के चौवन जिलाधिकारियों से बात करेंगे। ये संवाद आज सुबह 11 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होगा। जिलों में कोरोना की क्या स्थिति है और इसकी कैसे रोकथाम हो, इस पर चर्चा होगी। आज की बातचीत में ममता बनर्जी भी शामिल होंगी। बता दें, आज पश्चिम बंगाल समेत उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, पुडुचेरी, राजस्थान, महाराष्ट्र, झारखंड, उड़ीसा, केरल और हरियाणा के जिलाधिकारी शामिल हैं। इससे पहले पीएम मोदी ने 18 मई को 9 राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश के 46 जिलाधिकारियों के साथ बात की थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोविड से अधिक प्रभावित 46 जिलों के जिलाधिकारी अधिकारियों के साथ पहली बातचीत में मंगलवार को कहा था कि बहुत बड़े पैमाने पर coronavirus vaccine की आपूर्ति बढ़ाने के लिए निरंतर प्रयास किए जा रहे हैं। पीएम मोदी ने कहा कि टीकाकरण कोविड से लड़ने का एक सशक्त माध्यम है, इसीलिए हमें इससे जुड़े हर भ्रम को एकजुट होकर दूर करना होगा। दिल्ली एनसीआर में यूं तो तेज बारिश का सिलसिला थम गया है, लेकिन अभी भी कई इलाकों में हल्की बारिश जारी है। दिल्ली एनसीआर के इलाकों में कल से कभी हल्की तो कभी तेज बारिश का दौर चल रहा है। खराब मौसम को देखते हुए कल मौसम विभाग ने दिल्ली के लिए ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया है। मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली में मई के महीने में एक दिन में 35 साल बाद इतनी बारिश हुई है। ताउते तूफान और पश्चिमी विक्षोभ की वजह से 24 घंटे में दिल्ली के सफदरजंग में 118.9 मिलीमीटर और पालम में 57.6 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। इससे पहले 24 मई 1976 को 24 घंटे में 60 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई थी। यही नहीं, मई के तापमान ने तो करीब 70 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। कल दिल्ली में अधिकतम तापमान 23.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था। ये सामान्य से 16 डिग्री कम है। उन्नीस सौ इक्यावन के बाद मई में पहली बार इतना कम अधिकतम तापमान दर्ज हुआ है। बता दें, मौसम विभाग का कहना है कि अभी दिल्ली में भारी बारिश की संभावना कम है। ताउते तूफान के दौरान Mumbai में डूबे बार्ज पी थ्री जीरो फाइव से लापता इकसठ लोगों को बचाने का काम जारी है। इस बीच बचाए गए लोगों ने बार्ज को लेकर बड़ा खुलासा किया है। लोगों ने कहा है कि तूफान आने से पहले कप्तान ने कहा था कि बार्ज नहीं डूबेगा और खुद बोट लेकर चला गया। लोगों के इस खुलासे के बाद केंद्र सरकार ने जांच के आदेश दे दिए हैं। बता दें, पी थ्री जीरो फाइव पर मौजूद लोगों में से 26 लोगों की जान चली गई है। ये बार्ज चक्रवात ताउते की वजह से Mumbai के तट से कुछ दूर समुद्र में फंसने के बाद डूब गया था। नौसेना की ओर से बताया गया कि बेहद खराब मौसम से जूझते हुए उनके जवानों ने बार्ज पी थ्री जीरो फाइव पर मौजूद दो सौ इकसठ लोगों में से अब तक 146 लोगों को बचा लिया है। दो लोगों को टग बोट वारपदा से बचाया गया है। अभी तक 26 शवों को बरामद किया गया है और बार्ज पी थ्री जीरो फाइव पर मौजूद करीब 50 लोग अब भी लापता हैं, जो सोमवार को डूब गया था। नौसेना ने अभी तक बताया है कि बार्ज पर दो सौ तिहत्तर लोग मौजूद थे, लेकिन बुधवार के शाम को एक अधिकारी ने इसका संचालन करने वाली कंपनी के हवाले से बताया कि बार्ज पर दो सौ इकसठ लोग मौजूद थे। Mumbai पुलिस जांच करेगी कि चक्रवात ताउते के बारे में चेतावनी जारी करने के बावजूद भी बार्ज पर उस क्षेत्र में क्यों रुका रहा। दक्षिण Mumbai में येलो गेट पुलिस ने बार्ज पर मौजूद लोगों में से जिनका शव बरामद हुआ है, उस सिलसिले में एक दुर्घटनावश मृत्यु रिपोर्ट एडीआर दर्ज की है। देश इस वक्त कोरोना वायरस की दूसरी लहर के खिलाफ जंग लड़ रहा है। इस बीच कोरोना पर खूब राजनीति भी हो रही है। बीजेपी ने कांग्रेस पर टूलकिट बनाकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बदनाम करने का आरोप लगाया है। बीजेपी का दावा है कि कांग्रेस से जुड़ी सौम्या नाम की महिला ने टूलकिट बनाया था। इस मामले के बाद अब बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता संबित पात्रा और छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह के खिलाफ रायपुर में केस दर्ज किया गया है। संबित पात्रा और रमन सिंह के खिलाफ ये केस कांग्रेस पार्टी की छात्र इकाई national student union of India यानी कि एनएसयूआई ने जालसाजी का आरोप लगाते हुए दर्ज कराया है। इन नेताओं के खिलाफ एआईसीसी अनुसंधान विभाग का फर्जी लेटर हेड बनाने और झूठी और मनगढ़ंत सामग्री छपवाने का आरोप में शिकायत दर्ज कराई गई है। बता दें, भारतीय दंड संहिता की धाराओं में के तहत ये मामला दर्ज किया गया है। Good Morning India में फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए News World India.